हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं IIT JEE 2010 का Paper 2, जिसमें कि हम लोग सॉल्व करेंगे integer correct type question, that is section 2। उसमें हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, there are two parallel chord of a circle and वो जो सर्कल है उसका रेडियस कितना है, radius is 2 unit and this chords are parallel as well as at a distance of root three plus one apart. अब आगे पढ़ो, if the chord subtend at the centre angle of pi by k and 2 pi by k, where k is a positive number, then we have to find the value of greatest integer of k. सही है भाई, फाइंड आउट कर लेंगे। ये सर्कल चैप्टर का क्वेश्चन है, थोड़ा सा ज्योमेट्री वगैरह लगाना पड़ेगा, दिमाग से थोड़ा सॉल्व करते हैं। हमने सोचा कि मान लेते भैया कहीं पे तो एक सर्कल होगा, अब उसमें दो पैरेलल कॉर्ड होंगे। अब वो जो दोनों पैरेलल कॉर्ड हैं, हो सकता है दोनों रेडियस के एक ही साइड हो, मतलब सेंटर के एक ही साइड हो या फिर अपोजिट साइड हो, लेकिन clearly we can see distance between the chord जो है वो रूट थ्री प्लस वन है, which is greater than 2, radius से बड़ा है। This means अगर मैं एक ही साइड रखूंगा, ये टोटल डिस्टेंस 2 है, तो इसी साइड एक कॉर्ड है तो दूसरा कॉर्ड बाहर चला जाएगा। समझ में आ रहा है? अगर रूट थ्री प्लस वन इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है तो वो तो 2 से बड़ा है ना डिस्टेंस, तो इसका मतलब ये हो गया कि दोनों के दोनों कॉर्ड सर्कल के सेंटर के एक ही साइड तो नहीं है। एक सर्कल का कॉर्ड इधर होगा, दूसरा कॉर्ड में भी इधर होगा। इस टाइप का कुछ सिचुएशन जनरेट हो रहा होगा। ओके, then बोला है ये वाला कॉर्ड और ये वाला कॉर्ड दोनों ने कुछ एंगल सबटेंड किए। जो ऑब्वियस सी बात है छोटा कॉर्ड होगा वो छोटा एंगल सबटेंड करेगा, जो बड़ा होगा वो बड़ा एंगल सबटेंड करेगा। This means ये वाला एंगल कितना है, 2 पाई बाय के, तो ये वाला एंगल कितना है, पाई बाय के। अभी आगे सोचते हैं, बोला गया दोनों कॉर्ड के बीच का जो डिस्टेंस है वो रूट थ्री प्लस वन है। ओके, तो वो भी दिखा देते हैं। ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा दोनों के बीच में, तो यहाँ से क्लियर इंडिकेशन है ये 2 है, ये 2 है। अगर ये root three plus one minus x है तो दूसरा वाला एक्स होगा। ओके, अभी एंगल जो है बाइसेक्ट होगा, तो अगर ये 2 पाई बाई के था तो बाइसेक्ट होके पाई बाई के बचेगा। ये वाला एंगल पाई बाई के था तो बाइसेक्ट होने के बाद पाई बाई टू के बचेगा। अब ध्यान से सोचना है मुझे, 2 cos pi by k, 2 cos pi by two k is x, सिमिलरली इधर से देखो, इसका कॉस थीटा लिया इंटू टू तो ये डिस्टेंस आएगा। Okay, so two cos pi by k will be root three plus one minus x. तो यहाँ से इन दोनों को ऐड कर देते हैं, so we will get two cos pi by two k plus two cos pi by k, इन दोनों का सम का वैल्यू आएगा root three plus one. Nice, and we have to find the value of k. बहुत ही ईजी है, k is a positive number. हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। कुछ सेकंड के लिए सॉल्व करने के लिए मैं पाई बाई के को एक थीटा एज्यूम कर लेता हूँ या पाई अपॉन टू के को थीटा एज्यूम कर लेता हूँ। तो ये आ गया टू कॉस थीटा, तो यहाँ पे आ गया two cos two theta is equal to root three plus one, इसका दो गुना ही तो ये है। Okay, next this is root three plus one, तो सिंपल है, आगे देख लेना, सॉल्व हो जाएगा बहुत ही आसानी से। दोनों में ये है कॉस थीटा, वो है cos two theta is equal to root three plus one by two है हमारे पास। ओके, सो यहाँ से क्लियरली एक एंगल तो नज़र आ रहा है, विच इज अगर मैं इसको रूट थ्री बाई टू बोलूँ तो अगला वाला वन बाई टू है। तो अगर ये थीटा अगर मैं sixty degree sorry thirty degree ले लूँ तो देखो ये सेटिस्फाई हो रहा है। थीटा अगर मैं थर्टी डिग्री ले लूँ तो ये सेटिस्फाई हो रहा है। देखो ना, cos thirty degree is root three by two, cos sixty degree is one by two, एकदम मस्त सेटिस्फाई हो रहा है। इसका मतलब हो गया कि पाई अपॉन टू के की वैल्यू पाई अपॉन सिक्स के बराबर हो सकती है। पाई से पाई कट गया, के की वैल्यू आ गई six upon two that is three. उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लेंगे तो थ्री ही आ जाएगा। बहुत ही आसानी से हमने कर दिया इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अच्छा, अगर ये नहीं दिखता तो कैसे करते? नहीं दिखता तो बहुत ईजी है ना, इसको क्वाड्रेटिक बना लेते हैं। This is two into cos square theta minus one. अब मुझे क्या कॉस थीटा में क्वाड्रेटिक दिख रहा होगा? मैं बोलूँगा हाँ। अच्छा, अगर वो क्वाड्रेटिक दिख रहा है तो मैं वहाँ से कॉस थीटा निकाल सकता हूँ क्या? मैं बोलूँगा हाँ। कॉस थीटा की वैल्यू आ गई तो मैं थीटा कैलकुलेट कर सकता हूँ क्या? बोलेंगे हाँ। तो वहाँ से भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, ट्राइंगल्स वगैरह दिख रहा है, मे बी एस ओ टी chapter का क्वेश्चन आ गया है। कंसिडर ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है, एक ट्राइंगल कंसिडर कर लिया। जब भी इस तरीके कंसिडर करो कभी इक्विलेटरल ऐसे मत कंसिडर करना, ठीक है। हाँ, एमसीक्यू टाइप रहे तो इक्विलेटरल कंसिडर करके आंसर निकाला जा सकता है।
Let A B C जो भी है स्टैंडर्ड नोटेशन है। Okay, suppose A is equal to 6, A की वैल्यू 6 गिवन है, B is equal to 10, A और बी दे दिया and the area of the triangle is 15 root three, area भी दे दिया, area of triangle A B C is 15 root three. Angle A C B, angle A C B का मतलब ये वाला angle which is theta, and this angle is obtuse angle, इसका मतलब ये लेंथ बड़ा होगा। If small r denotes the radius of the in circle of the triangle, then small r square is equal to r is equal to होता है डेल्टा अपॉन एस, सीधी बात, नो बकवास। आर इज इक्वल टू क्या होता है? Delta upon S. डेल्टा मतलब होता है area, this means we know area upon S. S का मतलब होता है semi circle which is A plus B by two. क्या मुझे ए पता है? बोलेंगे हाँ। क्या मुझे बी पता है? बोलेंगे हाँ। सी पता चल जाता तो काम बन जाता क्या? हाँ, आंसर आ जाता। सी निकालने के लिए बहुत ही आसान है, दो साइड गिवन हो एंड बीच का एंगल का कुछ गिवन हो, देन वी कैन से कि area of the triangle will be, area of the triangle will be half A B sine C which is 15 root three. Value put करेंगे, half A, A is 6, B is 10, multiplied by sine theta, C is theta. ये आ गया 15 रूट थ्री। इधर से 2 3 जा 3 5 जा 5 2 जा, तो clearly I can see sine theta की वैल्यू कितना आ रहा है, रूट थ्री बाई टू। अच्छा, साइन थीटा अगर रूट थ्री बाई टू है, साइन थीटा अगर रूट थ्री बाई टू है तो थीटा की वैल्यू क्या क्या हो सकती है? तो आई विल से या तो पाई बाई थ्री या तो pi minus pi by three, that is two pi by three. दिख रहा है तुम्हें? या तो 60 डिग्री या तो 120 डिग्री। ओके, अब उन्होंने बोल दिया है क्लियरली कि this angle is obtuse angle, this means theta की वैल्यू क्या 60 डिग्री लेनी चाहिए? मैं बोलूँगा बिल्कुल नहीं, थीटा की वैल्यू क्या लेनी चाहिए? टू पाई बाई थ्री लेनी चाहिए। नाइस, थीटा की वैल्यू आ गई। अब क्या मैं सी, सी कैलकुलेट कर सकता हूँ? सी बोलेंगे हाँ यार बहुत ही आसान है सी कैलकुलेट करना। कैसे कैसे कैसे, आ, थोड़ा सोच लो ना, कैसे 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 सोचें। हम्म, ए बी सी ट्राइंगल है, ए और बी गिवन है, एक बीच का एंगल भी पता चल गया, सी निकालना है। क्या करना चाहिए यार? इस टाइप का कंडीशन कहीं तो कोसाइन रूल में देखा हुआ है, cos C is equal to A square plus B square minus C square upon two A B. अच्छा, cos two pi by three which is minus half which is equal to A square thirty six B square hundred minus C square upon two times A B six into ten, two से टू कट गया। यहाँ से I can see Six into ten minus sixty गया उधर, is equal to one thirty six minus C square. So C square की वैल्यू आ गई वन थर्टी सिक्स प्लस सिक्सटी, कितना आ रहा है ये वन नाइन्टी सिक्स। इसका मतलब सी का वैल्यू कितना है फोर्टीन। सी का वैल्यू आ गया फोर्टीन। अब मुझे क्या चाहिए भाई, एस चाहिए। S is A plus B plus C by two. A है सिक्स, बी है टेन, नेक्स्ट है फोर्टीन बाई टू, कितना आ रहा है बताओ, दस छः चौदह छः बीस प्लस दस तीस बाई दो पंद्रह। ओके, तो एस इज फिफ्टीन, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई fifteen root three upon fifteen which is root three. पूछा क्या गया है, आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी, आंसर क्या आएगा थ्री। आई होप तुम्हें समझ में आया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, बोला गया let there is a function, okay, defined on real number, okay सही है, such that f dash x की वैल्यू दी हुई है, f dash x is equal to two zero one zero, two zero one zero. मैं क्या लिख रहा हूँ फिर से, वो ऑलरेडी लिखा है, लिखा हुआ है, ठीक है, इधर दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। For all x belongs to R, if g है जी फंक्शन, एक नया फंक्शन डिफाइन किया वो भी रियल नंबर पे, with values in the interval zero to infinity such that f x is equal to L N g x. इसका मतलब जी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, e to the power f x. Then the number of points in R at which g has local maximum. किसी भी फंक्शन का लोकल मैक्सिमम मिनिमम निकालना है, दिस मीन्स क्या करना होता है, उसे डिफ्रेंशिएट करना होता है। डिफ्रेंशिएट कर दे क्या, कर दो सर। जी डैश एक्स निकाल ले क्या, निकाल लो। जी डैश एक्स कितना आएगा, चेन रूल लग जाएगा, e to the power f x into f dash x. क्या इसका साइन चेंज देख लेंगे तो लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमम आ जाएगा क्या, बोलेंगे हाँ। साइन चेंज में सोचो तुम, e to the power anything हो उसका साइन चेंज होगा क्या, नहीं, ऑलवेज पॉजिटिव है। दिस मीन्स खाली एफ डैश एक्स का साइन चेंज देख ले क्या, हाँ देख लो। एफ डैश एक्स का साइन चेंज देखना है मुझे तो आई कैन क्लियरली सी जो पॉइंट्स है वो क्या क्या है, two thousand nine, two thousand ten, two thousand eleven, two thousand twelve. Okay, now I can clearly see कि टू थाउजेंड ट्वेल्व पे इवन पावर है, टू थाउजेंड टेन पे भी इवन पावर है, है ना। तो इधर प्लस, इधर प्लस ही रह जाएगा, देन माइनस, देन फिर से माइनस ही रह जाएगा, देन प्लस, है कि नहीं। अब बताओ लोकल मैक्सिमम चाहिए, लोकल मैक्सिमम तो ऐसे होगा इंक्रीजिंग देन डिक्रीजिंग, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस यहाँ आ रहे हैं, एक लोकल मैक्सिमम आ गया, देन माइनस माइनस ही जा रहे हैं, माइनस से प्लस गए यहाँ तो लोकल मिनिमम आ गया, देन प्लस से माइनस कहाँ जा रहे हैं, कहीं नहीं जा रहे यार, माइनस से प्लस, माइनस से प्लस, ये तो लोकल मिनिमा है, देन प्लस से प्लस ही जा रहे हैं, नहीं कुछ हुआ। दिस मीन्स एक ही जगह पे लोकल मैक्सिमम आया, एक ही जगह पे लोकल मैक्सिमम आया हुआ है। ओके, सो 2009, 2010, 2011, 2012, 2009, 2010, 2011, 2012, 2010 पे साइन चेंज नहीं होगा, 11 पे होगा, 9 पे भी होगा, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन था, इसमें तो कुछ करना ही नहीं था, बस ये फंक्शन था जी एक्स, एंड अल्टीमेटली उन्होंने डिफ्रेंशिएट करके भी दे दिया था, बस उसका साइन चेंज देखना था बेसिकली, है ना। जिसको भी वेवी कर्व मेथड आता है उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही आसान था। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। Let a1, a2, a3, a11 be real number satisfying a condition a1 given है and a2 पे एक कंडीशन गिवन है। देन वहाँ पे एक रिलेशन गिवन है दिस कि भाई तीन नंबर्स है, एक है ए के माइनस टू, एक है ए के माइनस वन, एक है ए के। इन तीनों नंबर्स में एक रिलेशन है 2 times this is equal to this plus this, 2 times बीच वाला number is equal to A K minus two plus A K. ये कहाँ पे आता है, ये सारे नंबर्स कैसे होंगे? तुम क्लियरली बोल सकते हो ए पी, क्योंकि अगर A B C A P में है, this means we can say two B is equal to A plus C आया होगा। ओके नाइस, के की वैल्यू कुछ भी है, ठीक है। If this is this then the value of this. देखो सिंपल लॉजिक, सिंपल लॉजिक, हमें जब पता चल चुका है ये ए पी है, जब पता चल चुका है जब ये ए पी है, तो वो बस कैलकुलेशन करवाना चाह रहे हैं। उन्होंने बोल दिया ए पी का फर्स्ट टर्म भी दे दिया उन्होंने, बस कॉमन डिफरेंस नहीं दिया है। कॉमन डिफरेंस निकालने के उन्होंने एक इक्वेशन दिया है। ओके, तो इस इक्वेशन में मैं वैल्यू पुट करना शुरू करता हूँ। 15 का स्क्वायर, ए टू का मतलब 15 प्लस कॉमन डिफरेंस का स्क्वायर, ए थ्री का मतलब 15 प्लस 2 टाइम्स कॉमन डिफरेंस का स्क्वायर, 15 टाइम्स 3 टाइम्स कॉमन डिफरेंस का स्क्वायर। इसी तरीके से ए इलेवन का मतलब 15 प्लस 10 टाइम्स कॉमन डिफरेंस का square, divided by 11 is equal to 90। Okay, तो इस 11 को उधर भी ले जा सकते थे, मल्टीप्लाइड बाय 11। यहाँ पे देखो सब में 15 स्क्वायर कॉमन आएगा। 15 स्क्वायर कितनी बार आएगा? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, 10 बार, इंटू 10, कांस्टेंट टर्म आ गया। अब डी स्क्वायर या लेट से डी में क्या क्या आएगा, यहाँ तो 0 आएगा, यहाँ पे आएगा टू ए बी, फिफ्टीन डी सब में कॉमन आने वाला है, यहाँ पे आएगा 1। बेसिकली इसको जब ओपन करेंगे तो वो आएगा 15 स्क्वायर प्लस 2 टाइम्स 15 टाइम्स डी, है ना। इसको जब ओपन करेंगे तो वो आएगा 15 स्क्वायर प्लस 2 टाइम्स 15 टाइम्स टू डी। देख रहे हैं 2 टाइम्स 15 टाइम्स डी, 2 टाइम्स 15 टाइम्स डी सब में आएगा। इसमें भी आएगा 2 टाइम्स 15 टाइम्स थ्री डी, ठीक है। तो 2 टाइम्स 15 टाइम्स डी सब में कॉमन रहेगा। तो क्या मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकता हूँ कि 2 टाइम्स 15 टाइम्स डी, इनके अंदर जाएगा 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 10 तक, बहुत ईजी। प्लस डी स्क्वायर के कोएफिशिएंट क्या क्या आएंगे, यहाँ पे 1 D square, 2 D square, 3 D square, 4 D square, तो 1 स्क्वायर, 2 स्क्वायर, 3 स्क्वायर से लेकर के 10 स्क्वायर तक। इधर से आ रहा है 90 इंटू 11, ओके रहने देते हैं। 15 का स्क्वायर 225 इंटू 10 प्लस 15 टू जा 30 into D into 10 into 11 by 2 plus D square 10 into 11 into n into n plus 1 into 2n plus 1, that is 20 plus 1 21 by 6 is equal to 90 into 11. कहाँ कहाँ से कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, एक जीरो, एक जीरो, एक जीरो, एक जीरो, हर जगह से एक एक जीरो हटा दिया। नाइस। 11 से कुछ कैंसिल आउट हो रहा है क्या? ये 15, अरे यार 15 स्क्वायर 11 टाइम्स आएगा ना, 10 टाइम्स क्यों लिख दिया, एक बार इधर, दूसरी बार इधर, तीसरी बार इधर, 11 टाइम्स इधर। तो दिस इज रॉन्ग मैन, मैंने कुछ गलत किया, कोई बात नहीं। ये 0 तो नहीं कटेगा, 0 तो नहीं कटेगा, ये 11 लिखा हुआ है, समझ रहे हो, ये 11 लिखा हुआ है, ये 10 इंटू 11, ये 10 इंटू 11 इंटू 21, तो इधर 90 वाला कुछ नहीं कटेगा, 90 तो रह ही जाएगा। 11 11 11 11 ये कट गया, नाइस। तो ये आ गया 225 प्लस, दिख रहा है 2 से 15, तो यहाँ से आ गया 150 डी प्लस, दिख रहा है इधर 2 से 3, 2 से 5, 3 से 7, 35 D square minus 90 is equal to 0। तो यहाँ से I will get a quadratic equation 35 D square plus 150 D, 225 में से 90 माइनस करना है, 5 माइनस 0 इज 5, ठीक है, 2, तो 12 में से 9 गया 3, 135 इज इक्वल टू 0। यहाँ से क्या 35 कॉमन आ सकता है? 5 तो कॉमन आ ही रहा है, तो 5 7 जा प्लस 5 3 जा 30 प्लस 5 2 जा, 5 2 जा 10, तो यहाँ से 3 5 5 27, ओके, तो 7 D square plus 30 D plus 27 is equal to 0। यहाँ से डी की वैल्यू आ जाएगी, डी की वैल्यू क्या आ रही है, माइनस बी प्लस और minus root under B square, 3 3 ज़ा 9, 30 इंटू 30 कर रहे हैं, देख लो 900, B square minus four A C, 28 into 27 divided by two A, इसका मतलब 14। अभी देखो 28 इंटू 27 करने का है मुझे, तो 27 इंटू 28 कैलकुलेट कर लो, 27 इंटू 28, ठीक है, छप्पन छप्पन सात पाँच आठ सोलह, ठीक है, छः सेवन फिफ्टी सिक्स आ रहा है, तो ये हो गया सेवन फिफ्टी सिक्स। नाइन हंड्रेड में सेवन फिफ्टी सिक्स माइनस करेंगे तो वन फोर्टी फोर, रूट के अंदर आ गया वन फोर्टी फोर जो कि होता है ट्वेल्व। तो यह आ रहा है answer basically minus thirty plus twelve upon fourteen या फिर minus thirty minus twelve upon fourteen. अब देखो ध्यान से, दोनों नेगेटिव ही आ रहा है, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ से ट्वेल्व से एटीन, एटीन थर्टीन होता है, तो ये आ गया माइनस एटीन बाई फोर्टीन और इधर से माइनस फोर्टी टू बाई फोर्टीन, तो इधर से माइनस थ्री आया एंड यहाँ से दो माइनस नाइन बाई सेवन आ गया। क्या यार ये कैसा आ रहा है यार, ठीक है कोई बात नहीं, माइनस नाइन बाई सेवन आ गया डी। सो अब नाउ वी कैन सी कि डी कैसे हम लोग को पता चलेगा कौन सा डी लेना है। उसके लिए हमें एक कंडीशन गिवन है, twenty seven minus two times A two, A two is fifteen plus D, ये पॉजिटिव है, तो यहाँ से आ रहा है twenty seven minus thirty minus two D is greater than zero, so minus three minus two D is greater than zero, तो यहाँ से I can say two D is less than minus three, D is less than minus three by two. D की वैल्यू माइनस थ्री बाई टू से छोटी होनी चाहिए विच इज माइनस थ्री। तो हमने फिक्स कर लिया कि डी हमारा माइनस थ्री है। सो डी अगर माइनस थ्री है तो now we can find this, जो पूछा गया है, जो पूछा गया है वो वी कैन फाइंड आउट, और पूछा क्या गया है वो देख लो, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। सारे इलेवन टर्म का sum which is eleven by two, two A, two A का मतलब हो गया पंद्रह इंटू दो तीस, plus n minus one that is ten into D भी माइनस थ्री है, तो ये तो जीरो आ गया बेसिकली, तो zero upon eleven answer is zero. So the final answer is zero. बहुत ही कैलकुलेशन करवाने के बाद आंसर क्या आ गया, जीरो। शुरू में ही तुक्का मार देते जीरो, लेकिन हमें क्या कैसे पता चलता है कि जीरो तुक्का मारना है। Okay, so let's move to the next question. बोला गया let K be a positive real number and A एक डिटर्मिनेंट है, बी एक, सॉरी, ए, ए एक मैट्रिक्स है, बी एक मैट्रिक्स है, थ्री क्रॉस थ्री। बोला गया determinant of adjoint A plus determinant of adjoint B is equal to ten to the power six, then greatest integer K is equal to what. Okay, अभी देखो डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए मुझे कैलकुलेट करने का है, तो वो determinant of A to the power N minus one होता है। क्या बोला मैंने, डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए मुझे कैलकुलेट करना है, तो वो होता है determinant of A to the power N minus one. इसका मतलब मैं अगर डिटर्मिनेंट निकाल लूँ डायरेक्टली ए का एंड बी का, तो उससे दोनों के एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट पता चल जाएगा। ओके, सो लेट्स से मैं ए का निकालने की कोशिश कर रहा हूँ डिटर्मिनेंट, टू के माइनस वन, टू रूट के, टू रूट के, टू रूट के, वन माइनस टू के, माइनस टू रूट के, टू के माइनस वन, इसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू एंड नेक्स्ट है बी की डिटर्मिनेंट वैल्यू। बी तो मुझे क्लियरली जीरो दिख रहा है। कैसे जीरो दिख रहा है? क्योंकि ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। We can see this is a skew symmetric matrix. इसका नेगेटिव ये, इसका नेगेटिव ये, इसका नेगेटिव ये, डायगोनल एलिमेंट जीरो। तो अगर बी का डिटर्मिनेंट निकालूंगा तो वो तो एग्जैक्टली जीरो आ जाएगा। Skew symmetric matrix of odd order का डिटर्मिनेंट जो होता है वो कितना होता है? जीरो होता है। Skew symmetric of odd order determinant, odd order matrix का डिटर्मिनेंट कितना होता है? जीरो होता है। इसका मतलब हो गया ये डिटर्मिनेंट जीरो। अब तो मुझे और लोचा खत्म हो गया, बस हमें ए का डिटर्मिनेंट कैलकुलेट कर लेना है और आंसर आ जाएगा। ए का डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करने के लिए थोड़ा बहुत दिमाग लगा सकते हैं। क्या दिमाग लगा सकते हैं भाई? किसको किससे कॉमन ले, किसको हटाएं, क्या करें, समझ में नहीं आ रहा है भाई साहब। ओके, डायरेक्ट ओपन कर दे क्या? डायरेक्ट ओपन कर दे क्या? सोचो सोचो सोचो। इसको इससे माइनस कर देते हैं, है ना, या फिर इधर बीच वाले को, लेट्स से मैंने कॉलम टू को लिख दिया कॉलम टू माइनस कॉलम थ्री, तो इससे क्या चेंज आएगा? टू के माइनस वन में कोई चेंज नहीं आएगा, टू रूट के ऐसा ही रहेगा, माइनस टू रूट के जैसा तैसा रहेगा। इसमें से ये माइनस किया तो यहाँ जीरो आ गया, वन में से माइनस टू के माइनस किया तो वन प्लस टू के बन गया, टू के में से वन माइनस किया तो फिर से वन प्लस टू के बन गया, देन यहाँ टू रूट के रह गया, यहाँ माइनस टू के हो गया, यहाँ माइनस वन हो गया। ओके, ये वाला एलिमेंट यहाँ लगाया। देन इन दोनों मुझे दिख रहा है, इन फर्स्ट रो को, sorry sorry second row and third row को देखो, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो यहाँ जीरो जनरेट हो जाएगा एंड ऐड कर देंगे तो यहाँ जीरो जनरेट हो जाएगा। कहाँ जीरो जनरेट करना है वो हमारे ऊपर है। मैं सब्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ, लेट्स से मैंने बोला रो टू को रो टू माइनस रो थ्री कर दो, तो यहाँ से वो टू के माइनस वन जैसे का तैसा, जीरो जैसे का तैसा, रो टू रूट के जैसे का तैसा। टू रूट के में से माइनस टू रूट के किया तो फोर रूट के हो गया एक्चुअल में। टू के प्लस वन में से टू के प्लस वन माइनस किया तो जीरो हो गया। माइनस टू के में से माइनस माइनस प्लस वन किया, बेसिकली वन माइनस टू के हो गया वो। नीचे वाला तो माइनस टू रूट के रह गया, ये टू के प्लस वन रह गया एंड ये माइनस वन रह गया। अब ये डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करना बहुत ही आसान हो चुका है हमारे लिए। टू के प्लस वन से खोल दो, टू के प्लस वन से खोल दो, या फिर ऐसे ही सोच लो, यहीं से ओपन करेंगे या फिर यहीं से ओपन करेंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। प्लस माइनस प्लस इससे ओपन करेंगे तो माइनस ऑफ टू के प्लस वन, फिर इसका कॉलम इसका रो हटा दिया, टू के माइनस वन इंटू टू के minus one with negative sign minus four root के इंटू टू रूट के एट इंटू के। Okay, this is equal to determinant of A. Determinant of A चाहिए ना मुझे, तो ये आ गया माइनस ऑफ टू के प्लस वन, एंड यहाँ पे भी आ रहा है माइनस ऑफ टू के माइनस वन का square minus of eight के, माइनस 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 सब हटा दिया, ठीक है, मतलब यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया एंड वो माइनस के साथ कैंसिल आउट हो गया। ये हो गया डिटर्मिनेंट ऑफ ए। नाइस, इसके साथ ये पूरा मल्टीप्लाइड है, तो यहाँ से आएगा टू के प्लस वन, ब्रैकेट के अंदर जाएगा फोर के स्क्वायर प्लस वन माइनस एट के प्लस एट के is equal to determinant of A. यहाँ से ये आ रहा है फोर के स्क्वायर, और ये फोर के है, तो प्लस फोर के प्लस वन, ये तो लिखा हुआ है टू के प्लस वन का होल स्क्वायर, तो overall basically determinant of A कितना आ गया, डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आ गया, which is to के प्लस वन का होल क्यूब आ गया, ठीक है, नाइस। टू के प्लस वन का होल क्यूब को टेन टू दी पावर सिक्स के बराबर किया, टू के प्लस वन का होल क्यूब को टेन टू दी पावर सिक्स के बराबर किया, which is ten to the power two का होल क्यूब। इसका मतलब हो गया टू के प्लस वन की वैल्यू हंड्रेड के बराबर, टू के की वैल्यू नाइन्टी नाइन के बराबर, के की वैल्यू नाइन्टी नाइन बाई टू के बराबर है ना, तो ये फोर्टी नाइन पॉइंट समथिंग के बराबर के की वैल्यू। ओके, तो डिटर्मिनेंट कितना आ गया, सही किया ना, डिटर्मिनेंट कितना आ गया ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फोर्टी नाइन। ओके ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके खत्म हो गया ये, तो हमने पूरा का पूरा सेक्शन टू कंप्लीट कर लिया फटाक से। देखा कितना फास्ट हमने सेक्शन टू कंप्लीट कर लिया। इंटीजर करेक्ट टाइप सारे के सारे सॉल्व हो गए। ओके, तो हमारा एक टाइप बचा हुआ है विच इज कॉम्प्रीहेंशन टाइप। तो कॉम्प्रीहेंशन टाइप के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ते रहो, मचाते रहो, ऑल द बेस्ट।